प्रश्न संख्या चार, एक घन का आयतन चौबीस हजार तीन सौ नवासी बटे सात सौ उनतीस मीटर क्यूब है, घन की भुजाएँ ज्ञात कीजिए। आइए इसे हल करते हैं। मान लिया कि घन की एक भुजा बराबर x metre, तो घन का आयतन क्या होगा? घन का आयतन होता है भुजा गुने भुजा गुने भुजा, यानी x cube metre cube. प्रश्न से, किंतु प्रश्न से क्या होगा, आ, ये आ, आयतन है ये बराबर है दो चार तीन आठ नौ बटा सात सौ उनतीस, अर्थात x बराबर क्या होगा, इसका घनमूल। तो ये इस भिन्न का ये घनमूल हो गया, अर्थात हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, अंश का घनमूल दो चार तीन आठ नौ, ये अंश का घनमूल बटा हर का घनमूल, अर्थात x बराबर इसका हम ऊपर वाला जो अंश है दो चार तीन आठ नौ, इसका हमने गुणनखंड निकाला है, अभाज्य गुणनखंड। इसका अभाज्य गुणनखंड हमने निकाला है उनतीस गुना उनतीस गुना उनतीस, तो यहाँ पर हम लिखेंगे उनतीस गुना उनतीस गुना उनतीस, और सात सौ उनतीस का हमने अभाज्य गुणनखंड किया है, तो सात सौ उनतीस की जगह हम उसका अभाज्य गुणनखंड लिखते हैं तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन, छः बार तीन है। तो यहाँ पर देख रहे हैं ये उनतीस का त्रिक बन रहा है, अर्थात इससे एक उनतीस बाहर आ जाएगा, ये उनतीस, और यहाँ पर दो त्रिक बन रहा है, एक त्रिक ये, एक त्रिक, एक दो तीन चार पाँच, एक छूट रहा था, छः, छः है, देख लीजिए। तो यहाँ एक त्रिक और यहाँ एक त्रिक, यानी तीन गुना तीन, तो ये हो गया उनतीस बटा नौ। तो जो घन की भुजाएँ हैं, तो घन की एक भुजा क्या आ गई, घन की भुजा बराबर उनतीस बटे नौ मीटर। यही हमें ज्ञात करना था। आ, एक भुजा यानी सारी भुजाएँ।
प्रश्न संख्या पाँच, बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ का घनमूल ज्ञात कीजिए और इसका उपयोग करके बत्तीस दशमलव सात छः आठ का घनमूल जोड़ दशमलव शून्य तीन दो सात छः आठ का घनमूल का मान निकालिए। तो सबसे पहले हम बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ का घनमूल निकालेंगे। तो इसके लिए हम बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ का अभाज्य गुणनखंड करते हैं, जो हमने पहले कर लिया है, आप खुद से करेंगे। अब इसे हम इस गुणनखंड को लिखते हैं इसके बराबर, तो ये हो जाएगा, दो देख रहे हैं, पंद्रह बार दो है, गिन के देख लें, तो एक, दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो, कितना हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, और ये नीचे मैं लिख दे रहा हूँ, यहाँ पर नहीं आ रहा है तो नीचे में मैं लिख दिया है दो गुना दो गुना दो गुना आ, आ, नहीं बस इतना ही। तो ये आ, ये ऐसा हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह। यहाँ पर नहीं हो रहा था, मैंने नीचे लिख दिया है। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ त्रिक कितने बन रहे हैं, एक, आ, एक दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच। तो हर त्रिक के लिए एक एक बाहर आ जाएगा, दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो, पाँच त्रिक थे। तो ये हो गया दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस। तो ये हो गया हमारा बत्तीस, इसका निकल गया है। अब हमें इसका मान निकालना है, तो एक एक करके मान निकालते हैं। तो ये आ, है बत्तीस दशमलव सात छः आठ का घनमूल, है ना। इसे पहले हम निकालते हैं, बत्तीस दशमलव सात छः आठ का। तो इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, बत्तीस सात छः आठ बटा एक पर तीन शून्य, क्योंकि दशमलव के बाद यहाँ पर तीन अंक हैं। तो ये हमारा हो जाएगा, इसका तो हमने निकाल लिया है घनमूल, तो ये बत्तीस हो गया। और आ, अच्छा ये अलग अलग कर देते हैं ये, इसका अर्थ हो गया अंश का घनमूल अंश का घनमूल बटा हर का घनमूल, ये। तो ये हमारा हो गया, इसका हमने निकाल लिया था अभी ऊपर में, ये बत्तीस हो गया और इसका हम निकालेंगे तो ये हो जाएगा दस, यानी हो गया ये तीन दशमलव दो। चूंकि एक शून्य है तो दाहिनी ओर से एक अंक के बाद हम दशमलव बैठाते हैं, ये आ गया। अब ये हमें इसका निकालना है दूसरे वाले का, तो ये गुणनखंड को हम यहाँ पर मिटा दे रहे हैं। तो यहाँ हम लिख रहे हैं इसका ये शून्य दशमलव शून्य तीन दो सात छः आठ का घनमूल। तो फिर पहले की तरह हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं, तीन दो सात छः आठ बटा एक पर कितने शून्य, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः और इसका ये घनमूल पूरे पर। तो इसका अर्थ हो गया कि इस अंश का भी घनमूल और ये हर का भी घनमूल। तो चलिए फिर वैसे लिखते हैं, अंश का घनमूल सात छः आठ बटा ये हर का घनमूल। तो पहले हमने निकाल लिया है इसे, ये हो गया हमारा बत्तीस और ये हो जाएगा हमारा एक सौ। इसका गुणनखंड करेंगे तो दस गुना दस छः बार होगा, तो ये हमारा एक सौ। पहले कई बार हम लोग इसको ऐसा कर चुके हैं। तो ये बत्तीस बटा एक सौ, ये क्या हो गया, शून्य दशमलव तीन दो, है ना। दो शून्य था तो यहां से हम दो अंक के बाद दशमलव बैठाते हैं। तो हमारा जो दिया गया था ये आ, क्या था, ये बत्तीस दशमलव सात छः आठ का घनमूल जोड़ शून्य दशमलव शून्य तीन दो सात छः आठ का घनमूल, ये दोनों जोड़ना था, है ना। तो ये इसका मान हमने निकाला है तीन दशमलव दो और इसका मान निकाला है शून्य दशमलव तीन दो। तो इसे जब हम जोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये दो तीन दो पाँच दशमलव और ये तीन। आ, इसे थोड़ा सा और साफ से लिखते हैं।
दशमलव का जोड़ आप अच्छी तरह से जानते होंगे। तो ये दो और ये पाँच और ये दशमलव और ये तीन, आप इसे जोड़ेंगे ये आएगा। तो हमें हमें जो मान निकालना था ये आ गया है।